Hello friends, welcome to my channel. Friends देखिए, आज मैं ये एक सिंगल कलर की डिजाइन का पैटर्न लेके आई हूँ। ये पैटर्न आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकती हैं। Sweater, jacket, Cardigan, बच्चों के Sweater, बड़ों के Sweater, कहीं भी आप इसको बना सकती हैं। आठ सिलाइयों की हमारी ये डिजाइन है, देखिए इस तरीके से। राइट साइड है ये इसका और ये है इसकी रॉन्ग साइड। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इस डिजाइन को बनाने के लिए हमें 12 के मल्टीपल फंदे चाहिए प्लस थ्री, हमारी ये डिजाइन सेट हो जाएगी। 12 plus 12 plus 12 plus three extra, क्योंकि 9 फंदे की ये हमारी डिजाइन है, बीच में मैंने ये तीन फंदे की गैपिंग रखी है, तो 9 और 3 12, तो 12 12 फंदे हम लेंगे। और ये देखिए स्टार्टिंग में तीन है तो लास्ट में यही एक्स्ट्रा तीन, तो इस तरीके से ये हमारी डिजाइन सेट हो जाएगी। यहाँ पे मैंने 27 फंदे लिए हैं, 12 plus 12 plus three extra. Right side first row से स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले एक, दो और तीन, ये तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, ऊन पीछे करेंगे और अब देखिए एक, दो सीधे, इसके बाद दो फंदे हम एक संग इस तरह से बिनेंगे। ऊन सिलाई पे लपेट के एक सीधा बनाएंगे, एक बार फिर ऊन सिलाई पे लपेटेंगे और ये दो फंदे एक साथ बनाएंगे, फंदा पलट के इस तरह से पीछे की तरफ से, फिर दो सीधा। तो ये देखिए ये हो गया हमारा बारह फंदा, दो, चार, छः, आठ, दस और ये बारह। इन्हीं को रिपीट करेंगे। तीन उल्टे फंदे, तो एक, दो, तीन, ऊन पीछे करेंगे। नौ फंदे की हमारी डिजाइन है, तो सबसे पहले देखिए दो फंदा सीधा बिनेंगे, दो फंदे एक संग इधर को बिनेंगे, ऐसे चार हो गया। बीच का ये जो पांचवा फंदा है उसके पहले हम यार्न ओवर करेंगे, एक सीधा बिनेंगे, फिर यार्न ओवर करेंगे। अब ये जो चार फंदे बचे हैं इसमें से देखिए एक, दो सिलाई पर से उतार के इसको पलट के इस तरह से और पीछे की तरफ से दो का एक कर लेंगे, फिर दो फंदे सीधे।
और लास्ट में जो तीन एक्स्ट्रा हमने लिया है इसको हम उल्टा बनाएंगे। लास्ट फंदा इस तरह से मैं सीधा बनाऊंगी क्योंकि रॉन्ग साइड से हमको पूरी सिलाई उल्टा उल्टा बिन के कंप्लीट करना है। तो पहला फंदा उतार लेंगे और पूरी सिलाई हम उल्टा उल्टा बिन लेंगे। उल्टी बिनाई, देखिए ये जो नेट है और जो सारे फंदे हमने बिने हैं और दो का एक किया है, सभी को इस तरीके से उल्टा उल्टा बिन लेंगे। तो ये है रॉन्ग साइड की हमारी दूसरी सिलाई यानी कि सेकेंड रो। ये है दूसरी, और हर बार की रॉन्ग साइड की सिलाई हमारी इसी तरीके से बनेगी। लास्ट फंदा मैं सीधा बनाऊंगी क्योंकि स्टार्टिंग में हमने तीन फंदे उल्टे बनाने हैं। ये देखिए थर्ड रो तीन फंदे उल्टे, तो पहला फंदा मैंने उतार लिया है और दो इस तरीके से बिन लेंगे। ये हो गए तीन उल्टे फंदे, ऊन पीछे करेंगे और अब देखिए एक फंदा सीधा बनाएंगे। पिछली बार देखिए यहाँ पे हमने दो का एक किया था, अब हम इन दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। तो इस तरह से सीधा बनाएंगे, दो फंदा एक साथ। जाली के लिए फंदा लपेट लेंगे सिलाई पे यानी कि यार्न ओवर। और अब देखिए ये दो जालियां पड़ी थी इस एक फंदे के दोनों किनारे, तो इसको हम एक, दो और ये तीन सीधे फंदे बनाएंगे। फिर से यार्न ओवर, ये फंदा और ये फंदा, इसको लेके हम ऐसे इधर को दो का एक करेंगे और एक फंदा सीधा। तो देखिए ये फिर से हो गए हमारे बारह फंदे, तीन, दो, पाँच, सात, नौ, ग्यारह, एक, बारह। बीच के तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, फिर उन पीछे करेंगे, सेम फिर रिपीट करेंगे। तो देखिए एक फंदा सीधा बीनेंगे, दो का एक करेंगे, यार्न ओवर, तीन फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन, यार्न ओवर, फिर से एक, दो फंदे को उतार के पलट लेंगे इस तरह से और दो का एक करेंगे, एक फंदा सीधा। तो ये हो गए देखिए नौ फंदे, एक सीधा बिना, दो का एक किया, यार्न ओवर, तीन सीधे, यार्न ओवर, दो का एक और एक सीधा फंदा। लास्ट में तीन उल्टे फंदे, एक, दो और लास्ट वाला फंदा मैं सीधा बना दूंगी इस तरीके से।
चौथी सिलाई फिर से पूरा उल्टा उल्टा बनाएँगे। इसको हम पूरा उल्टा उल्टा बना लेंगे। आठ सिलाइयों का हमारा ये पैटर्न है। तो ये है हमारी चौथी सिलाई। यहाँ पे रॉन्ग साइड से जितने भी फंदे हैं उनको हमें बस उल्टी बिनाई से कंप्लीट करना है। लास्ट फंदा सीधा। ये हो गई हमारी चार सिलाई। पांचवी सिलाई राइट साइड, तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। अब देखिए यहाँ पे ये दो फंदे हम सीधे बनाएँगे, तो एक, दो, और ये जो बीच के, सॉरी, तीन फंदे हम सीधे बनाएँगे और ये जो बीच के तीन फंदे हैं अब हम इसको तीन का एक करेंगे। तो इसके लिए ऐसे यार्न ओवर करेंगे और इन तीन फंदों को हम एक संग एक, दो, तीन ऐसे पीछे की तरफ लेके तीन का एक कर देंगे इस तरीके से। फिर यार्न ओवर, अब देखिए एक, दो, तीन, ये है हमारा डिजाइन। देखिए तीन उल्टे फंदे, तीन सीधे फंदे, बीच के तीन का एक किया हमने, उसके पहले यार्न ओवर यहाँ, उसके बाद यार्न ओवर, फिर तीन सीधा। एक बार फिर रिपीट करेंगे, तीन उल्टे फंदे, ऊन पीछे। अब देखिए एक, दो, और ये जो जाली हमने पिछली बार डाली थी ये एक, दो, तीन, इसको हम सीधा बनाएँगे और अब ये बीच के तीन फंदों का तीन का एक करेंगे। तो यार्न ओवर, एक, दो, तीन फंदा ऐसे लेंगे और इसको हम इस तरह से तीन का एक कर देंगे। यार्न ओवर, एक, दो, तीन। तो ये देखिए ये है बीच का नौ फंदा। देखिए तीन उल्टा, इसके बाद ये तीन सीधा, तीन का एक, तीन यहाँ पे, इसके बाद ये जाली हमने डाली है तो ये तीन का तीन हो चुका है। नौ फंदे ये इस तरीके से। तो ये हो गई हमारी पांचवी सिलाई। छठवीं सिलाई फिर से पूरा उल्टा उल्टा, इसको पूरा उल्टा उल्टा बना लेंगे। सातवीं सिलाई, तीन फंदे उल्टे, नौ फंदे सीधे। अब यहाँ पे कुछ नहीं करना है। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ। ये देखिए, एक बार फिर तीन उल्टे फंदे, नौ सीधे फंदे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ। लास्ट में तीन उल्टे फंदे। और आठवीं सिलाई एक बार फिर से पूरा उल्टा उल्टा। ये है आठ सिलाई का हमारा पैटर्न। यहाँ पे ये पूरा उल्टा उल्टा बिन लेंगे। हर बार रॉन्ग साइड से हमें उल्टा उल्टा ही बिनना है। लास्ट फंदा सीधा। तो ये देखिए, ये हो गई हमारी डिजाइन यहाँ पे आठ सिलाई की कंप्लीट। अब फिर से जब पहली सिलाई हम रिपीट करेंगे तो ये तीन फंदे हमारे उल्टे हैं। अब ये जो नौ फंदा है देखिए, ये बीच का फंदा जो है इसके ये पहले का ये दो फंदा हम एक संग बनाएंगे। तो इसके लिए एक दो सीधा बीनेंगे। सबसे पहले फर्स्ट रो में ये दो फंदा एक संग हम ऐसे बनाएंगे इस तरह से, और बीच वाले फंदे के पहले यार्न ओवर, एक सीधा, यार्न ओवर, और अब ये एक और दो, इसको सिलाई से उतार के ऐसे पलट देंगे और दो का एक कर देंगे, फिर दो सीधा।
तो ये देखिए अभी यहाँ पे ये एक फंदा क्लियर हो गया। जब ये तीन फंदे अच्छे से क्लियर हो जाएंगे तो ये तीन का एक हो जाएगा बीच में पांचवी सिलाई में। तो ये ऐसे हमारा पैटर्न है। फिर से तीन उल्टे फंदे, उन पीछे सबसे पहले दो सीधा, दो का एक, यार्न ओवर, एक सीधा, यार्न ओवर, दो का एक, ऐसे स्लिप करके फंदा पलटेंगे और दो का एक कर देंगे, दो सीधा और लास्ट का तीन उल्टा फंदा। तो इसी को हम देखिए ऐसे अब रिपीट करते जाएंगे तो ये हमारी एक एक डिजाइन इस तरीके से बनती जाएगी। तो ये देखिए इस तरह से यहाँ पे ये ऐसे हमारा आता जाएगा। तो आठ सिलाइयों में हमारा ये पैटर्न बनके तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों देखिए, मुझे उम्मीद है कि ये डिज़ाइन आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आती है तो आप इसको ज़रूर लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और मेरे चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करिएगा। मिलूंगी मैं अगले वीडियो में किसी नई डिज़ाइन के संग, तब तक के लिए बाय।